नमस्कार दोस्तों, आज हम आपके लिए लेके आए हैं अनऑफिशियल लॉन्च और ऑफिशियल लॉन्च में 5G एबिलिटी की कितनी आ चुकी है आपकी सिटी में। और बात करी जाए तो वो जियो की हो या एयरटेल की हो, दोनों के बारे में बात करेंगे। और यहाँ पे आपको कुछ नई अनाउंसमेंट भी देखने के लिए मिलेंगी। इसी वीडियो पे चलते हैं, वो कौन सी सिटी है जहाँ पे अभी 5G अवेलेबल हुआ है या नहीं हुआ है, सब कुछ बात करेंगे इसी वीडियो में। बड़ा वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा। यहाँ पे चले, सबसे पहले जो हमने प्रीवियस वीडियो बनाई थी ये वाली, उसमें कहा भी था कि आप बता दीजिएगा कि आपके एरिए में 5G आया है या नहीं आया है, वो हम सब कुछ डिटेल बता देंगे। बट कमेंट बहुत ज़्यादा आ गई थी, तो इस वजह से जो हमारी एक लिमिटेशन होती है कि हम लिमिटेड ही चीज़ें ऐड कर सकते हैं एक वीडियो में, वही हमने करी है। लेकिन इसमें आपको कुछ नई चीज़ें भी देखने के लिए मिलेंगी। जैसे कि बात करें, एक कमेंट में हमें ये बताया गया छोटे उदयपुर गुजरात में 5G आया है या नहीं आया है, तो बहुत ज़्यादा लिमिटेड एरिया में, मतलब आप मेन सिटी में या तो अभी अंडर टेस्टिंग भी हो सकता है या हम बात करें पब्लिक के लिए अवेलेबल होगा, लेकिन उन्हीं के लिए होगा जहाँ पे आपको जियो वेलकम ऑफर मिल चुके हैं। तो बहुत लिमिटेड एरिया में, बहुत ही ज़्यादा, तो वो थोड़ी सी है और इसे एक्सपेंड हो रहा है नेटवर्क, तो थोड़ा सा टाइम और लगेगा। अब बात करें सेकंड सिटी जहाँ पे पूर्वा बट धामन में आपको मेन सिटी के अंदर 5G देखने के लिए मिलता है और आप मेनली आउटर के साइड हाईवे पे जाते हैं तो आपको हाईवे कनेक्टिविटी अच्छी मिलती है मेन सिटी के मुकाबले। लिमिटेड एरिया में शायद इस वजह से आपको 5G नेटवर्क नहीं मिल रहा हो। एयरटेल और दोनों लमसम आगे पीछे ही ज़्यादा बड़ा डिफरेंस आपको देखने नहीं मिलता। और हम बात करें जमुई बिहार में, जहाँ पे अभी कोई उम्मीद नहीं है, मतलब एक डेढ़ महीना मानिए कि बिल्कुल भी आपके पास बात की जाए तो एयरटेल या जियो के 5G नहीं देखने के लिए मिलेंगे। बात करें झुंझुनू राजस्थान में, जहां पे अंडर टेस्टिंग है, मतलब इंस्टॉलेशन चल रहा है, अभी आपको ऑफिशियली तौर पे नहीं मिल रहे होंगे, लमसम 15-20 दिन लग जाएंगे और थोड़ी थोड़ी रेंज खुलना शुरू हो जाएगी बीटा टेस्टिंग पे। उसके बाद लगता है कि अभी एक डेढ़ महीना लग जाएगा ऑफिशियल लॉन्च होने में। चलते हैं बालू गांव में, जहां पे उड़ीसा के अंदर ये पड़ता है और वहां पे आपको मेनली हाईवे पे देखने के लिए मिलता है। आपको अच्छी कनेक्टिविटी चाहिए तो आपको हाईवे पे मिलेगी, बाकी मेन सिटी में अभी कुछ ज़्यादा खास उम्मीद नहीं है। नेटवर्क एक्सपेंड हो रहा है, हल्के हल्के एक डेढ़ महीने का टाइम लगेगा। और चलते हैं राजस्थान में, जहाँ पे बिंदर उदयपुर, जहाँ पे अभी किसी भी तरीके की अभी करंटली 5G एयरटेल की तरफ से बात करें या जियो की तरफ से अवेलेबल नहीं है। लग रहा है कि क्योंकि उदयपुर के साइड से आएगा तो थोड़ा सा टाइम लग सकता है, लमसम आप दो महीने के अराउंड मान सकते हैं। बात करें थावा बिहार में, जहां पे नियरेस्ट आपको गोपालगंज में अवेलेबल है, मतलब बात की जाए तो 5G नेटवर्क, और थोड़ा सा आप मेनली हाईवे पे आते हैं तब आपको देखने के लिए मिलता है। बट आप हमारे चैनल पे फर्स्ट टाइम आए, चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा रेगुलर अपडेट के लिए। यहाँ पे प्रॉब्लम क्या है वीडियो में कि मैं अलग अलग स्टेट में अलग सिटियों में पहुँच जा रहा हूँ, जहाँ आपको चाहिए वहाँ पे शायद थोड़ी सी प्रॉब्लम हो सकती है।
तो हमने इस बार डिसाइड किया है क्योंकि हम कमेंट में आपसे पूछते हैं, बहुत ज़्यादा टाइम लग जाता है वीडियो को बनाने में, सर्च करने में, सब कुछ। तो हम सोच रहे हैं कि आपके लिए एक डायरेक्टली लाइव इवेंट लेके आया जाए जिसमें कि आप डायरेक्टली कमेंट के द्वारा ड्यूरिंग द लाइव सेशन में आप पूछते हैं तो हम आपको लाइव आपकी सिटी के बारे में एक्चुअल बता पाएंगे कि आपकी सिटी में अभी अवेलेबल है या नहीं है। तो वहाँ पर हम ये सोच रहे हैं कि आपको मतलब एक हफ्ते में एक बार लाइव आके वहाँ पे हम आपको बता पाएँ कि एक्चुअली क्या प्रोग्रेस है आपकी सिटी की, कि 5G हम जियो के साइड से बात करें या एयरटेल के साइड से। तो आप इंटरेस्टेड हैं तो आप प्लीज़ हमें कमेंट में हाँ बता दीजिएगा। और सबसे इम्पॉर्टेंट टाइमिंग क्या होनी चाहिए लाइव स्ट्रीमिंग की, क्योंकि जहाँ पे कम्युनिटी आ जाएगा वहाँ पे एक फिक्स हो जाएगा कि हाँ हमें कितने बजे लेके आनी है, कि ज़्यादातर लोग मुझे लगता है कि शाम के टाइम सात से आठ के बीच में फ्री रहते हैं। तो आप हमें बता दीजिएगा, हम उसी दौरान एक घंटे की लाइव स्ट्रीम लेके आएंगे जिसमें कि आप लाइव पता कर पाएंगे एक्चुअली कि आपकी सिटी की क्या प्रोग्रेस है। और बाकी आपको रेगुलर वे में जानना है तो ये हमारा WhatsApp नंबर है, तो आप इस पर भी कांटेक्ट कर सकते हैं कि हम आपको बताते रहते हैं कि आपकी सिटी में अभी अवेलेबल है या नहीं है। लेकिन लाइफ में क्योंकि एक हफ्ते में बहुत कुछ बदल जाता है 5G के मामले में, जिस तरीके से प्रोग्रेस चल रही है, तो वहाँ पर आपको रेगुलर अप टू डेट रहे वो हम चाहते हैं। तो यही सबसे बड़ी अनाउंसमेंट थी और कमेंट में टाइम जरूर बताइएगा, वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होगा। और चलें चंदौली उत्तर प्रदेश में तो अभी अंडर टेस्टिंग है, लिमिटेड एरिया में बहुत ज़्यादा शायद तो ये प्रॉपर तरीके से अभी एम्प्लॉयज़ ही यूज़ कर रहे होंगे, तो इसलिए नहीं देखने के लिए मिल रहा। चलें बहरई झारखंड, जहाँ उर्मा भी आसपास ही पड़ता है, झुमरी तलैया आसपास पड़ती है, तो वहाँ पे आपकी अभी जो है अंडर टेस्टिंग चल रहा है, इंस्टॉलेशन चल रहा है, तो अभी आपको अपने एरिया में देखने के लिए नहीं मिलेगा। बात करें मधुबनी में जहाँ बिहार है, तो वहाँ पे एरिया में तो अवेलेबल है, मतलब ऑफिशियली भी शायद आने वाला ही होगा, ज़्यादा टाइम नहीं है, लेकिन शायद आपके पास नहीं आ रहा तो वो एरिया प्रॉब्लम हो सकती है कि लिमिटेड मैक्सिमम एरिया कवर कर रखा है मेन सिटी का, लेकिन शायद आप आउटर में हो या जिस एरिया में हो वहाँ पे प्रॉब्लम हो सकती है नेटवर्क की, तो इसलिए आपको नहीं मिल रहा होगा। थोड़ा सा बाहर बाहर घूमेंगे तो आपको 5G मिल जाएगा। और ये एरिया एक्सपेंशन पे ही डिपेंड करेगा कि वहाँ की टीम कितना एफर्ट डाल रही है एरिया को कवर करने के लिए, जब आपको 5G मिल जाएगा प्रॉपर तरीके से। बात करें काशीपुर में, तो काशीपुर में भी ऑफिशियल लॉन्च हो चुका है, तो लेकिन मेन सिटी और थोड़ा सा आप बात करूँ चेती के तरफ जाते हैं या आप रुद्रपुर के तरफ जाते हैं या आप यूपी के तरफ बढ़ते हैं तो वहाँ पे आपको देखने के लिए मिल जाता है। लेकिन सबसे बड़ी प्रॉब्लम है कि अभी लिमिटेड एरिया में तो कहीं कहीं कोलैप्स हो सकता है, पूरा एरिया में ही 5G ना चल रहा हो, तो इस वजह से प्रॉब्लम हो सकती है आपको। और बात करें विभूतिपुर में, जहाँ पे आपको जैसे कि विभूतिपुर बात करें समस्तीपुर बिहार, तो वहाँ पे अभी किसी तरीके की कोई उम्मीद नहीं लग रही कि एक डेढ़ महीने से पहले ना अभी अंडर इंस्टॉलेशन है ना अंडर टेस्टिंग है, तो दोनों ही चीज़ आपको देखने को नहीं मिलती। और ठाकुरगंज बिहार में चले तो वहाँ पे किसी तरीके की कोई उम्मीद नहीं है और अभी टाइम लग सकता है ऑफिशियल लॉन्च होने में। और बात करें बरमर राजस्थान में, जहाँ पे अंडर इंस्टॉलेशन चल रहा है, तो अभी थोड़ा सा आप एक्सपेक्टेशन लगा सकते हैं कि कम से कम दो तीन महीने, दो महीने तो मिनिमम मानिए कि प्रॉपर 5G आने में टाइम लगेगा। उत्तर प्रदेश जौनपुर में चलें तो वहाँ पे आपको मेन सिटी में तो अवेलेबल है, लेकिन आपको एरिया प्रॉब्लम हो सकती है कि किसी एरिया में पार्टिकुलर नहीं आ रहा हो तो शायद आप वहीं पे हो, लेकिन मेन सिटी जौनपुर में आपको 5G अवेलेबल देखने के लिए मिलता है। जियो का भी और एयरटेल का भी लमसम आ ही चुका है वहाँ पे। बात करें वैशाली बिहार में, हाईवे पे तो अवेलेबल है, लेकिन वैशाली में बात की जाए तो थोड़ी सी प्रॉब्लम नेटवर्क की और एक्चुअल कि मेन सिटी में बहुत लिमिटेड एरिया में ही है, तो इसलिए आप ज़्यादा खास एक्सपेक्टेशन नहीं करें। अभी कम से कम 20-25 दिन रुके, लग रहा है कि एक आध हफ्ते में आपको नई अपग्रेड और नई चीज़ देखने के लिए मिल सकती है 5G एरिया को लेके, तो हल्के हल्के एक्सपेंड होता रहेगा नेटवर्क। बात करें गाजीपुर यूपी में तो मेन एरिया में प्रॉब्लम हो सकती है आपको कि आपको कुछ लोगों को मिल रहा हो कुछ लोगों को नहीं मिल रहा, तो वो प्रॉब्लम यही हो सकती है कि 5G एक्सपेंड हो रहा है तो इसलिए प्रॉब्लम है। बाकी तो ये है कि गाजीपुर में आ चुका है 5G, लोग यूज़ कर रहे हैं, लेकिन वही है एरिया प्रॉब्लम हो सकती है। ये वीडियो आपको अच्छी लगे चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। धन्यवाद।